Good morning, welcome to my blog दोस्तों। दो तीन दिन से अच्छी शीतलहर चली और मानसून बिल्कुल ठंडा हो चुका था, काफ़ी ठंडा मौसम था, लेकिन अब फिर से वापस आज टेम्परेचर ज़्यादा देखने को मिल रहा है और तापमान बढ़ चुका है। मैं हूँ अपने जो अलसी का खेत है उसके अंदर है, ये पूरी अलसी की फ़सल है और दो बीघे की अलसी की फ़सल लगा रखी है। बिल्कुल इसमें फूल आ चुके हैं, अच्छी कंडीशन है, साफ़ सुथरी। इसमें हमने सिर्फ थोड़ा सा यूरिया और डीएपी दिया था, इसके अलावा इसमें अभी तक तो कुछ भी नहीं दिया है। और अलसी की फसल में भी दोस्तों आपको जो किसी प्रकार से ये फूल कैसे इसके अंदर आ रहे हैं देख सकते हैं आप, वाइट वाइट फूल है, बहुत ही शानदार फूल लग रहे हैं। और इसके अंदर भी आपको किसी प्रकार की दवाई का स्प्रे नहीं करना पड़ता है, मोहल्ले कीट वगैरह का इसके ऊपर प्रकोप नहीं रहता है। और अलसी का भाव भी आपको मंडियों में बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। तो ये है अलसी की फसल दोस्तों, और अलसी बहुत ही शानदार होती है। अलसी की फसल काफ़ी अच्छी होती है, उपजाऊ, और इसको सिर्फ पिलाना है आपको। और बाकी इसमें भी हार्ड तोड़ जो जी तोड़ मेहनत होती है वो मेहनत कम लगती है। तो इस प्रकार की जो फसलें आप लगाते हैं तो उसमें अच्छा मुनाफा आपको देखने को मिलेगा और आ, कम मेहनत में और अच्छा प्रॉफिट आप किस प्रकार से कमा सकते हो, किस प्रकार की खेती करके। तो ये सारी जानकारी मैं इस चैनल पर देने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। तो लगातार आप तक वीडियो पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए सामने वाले से कैमरे से भी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये अभी जो फसल है वो उसकी कैसी कंडीशन है। ये पूरा दो बीघे का प्लाट है और इसमें ये वाइट वाइट फूल आपको बहुत ही शानदार देखने को मिलेंगे। और अलसी की फसल की ग्रोथ है वो भी अच्छी हो चुकी है। अगर इसकी ग्रोथ की बात करूँ तो हाइट ये इसकी हो चुकी है आराम से तीन से चार फीट, तीन फीट इसकी हाइट होगी और काफ़ी अच्छी ये बड़ी हो चुकी हैं। इसमें फल और ये फूल भी बहुत शानदार एकदम वाइट कलर के आ रहे हैं। तो अलसी की जो खेती है अगर आप करना चाहें तो इसके लिए भी काफ़ी अच्छा है। अलसी की खेती जिन क्षेत्रों में होती है इसका उत्पादन भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। तो ये जो खेती है बहुत ही इजी वे में आप इसको कर सकते हैं, ज़्यादा इसमें हार्ड मेहनत नहीं है, लेकिन इसको थोड़ा पिलाई तो आपको करना ही होगा, थोड़ा खाद बीज देना होगा। बाकी की इसमें जो दवाइयाँ हैं आपका दवाइयों का खर्चा सारा बच जाएगा और दवाइयों का स्प्रे बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। तो ये है धनिए की खेती। धनिए के बिल्कुल एकदम फूल आ रहे हैं और अभी पाला गिरा था तो इस पर नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं हुआ है। काफ़ी भंवरे मुंडा रह रहे हैं, इस पे से शायद चूस चूस के ले जाते हैं और भंवरे ही भंवरे की आवाज़ आ रही होगी आपको। तो ये है धनिए की पूरी फसल, ये इस प्रकार की क्वालिटी धनिए की अभी हो चुकी है और धनिया का भी भाव बहुत ही अच्छा मंडी में देखने को मिला है। तो ये कंडीशन धनिया की अभी तक देखने को मिल रही है।